And on and on we'll go.
तो सुबह का टाइम है और बस मैंने चाय पी है और मत्था टेका है, जो कि सुबह के मेरा काम होता है। तो अब मैं यहाँ पर नाश्ते के लिए और लंच के लिए जो सब्ज़ी बना रही हूँ, वो बना रही हूँ मैं आलू, गाजर, मटर की। जो तैयारी होती है ना मेन मतलब जो गाजर होती है या मटर छीलने का काम होता है, वो पहले से ही करके रख लेती हूँ, क्योंकि सुबह सुबह इतना टाइम नहीं होता। हाँ आलू साथ साथ काट लेती हूँ, क्योंकि जो आलू होते हैं ना, वो काट कर काले हो जाते हैं। तो बस गाजर को और मटर तो तैयार ही हैं, बस आलू को मैं काट लेती हूँ। पहले इनका छिलका मैं पीलर से उतार लेती हूँ, लेकिन सर्दियों में जो नए आलू होते हैं ना तो उनकी ज़रूरत नहीं पड़ती, वो पतला छिलका होता है, इसी से ही उतर जाता है इजीली। बस आलू को छील लिया है, फिर ना काटने से पहले इनको अच्छे से धो लिया, क्योंकि थोड़ी थोड़ी ना मिट्टी होती है आलू पर, जो नए वाले आलू आते हैं ना, उन पर थोड़ी सी ज़्यादा मिट्टी होती है ना तो उनको एक बार काटने से पहले भी धो लिया है। तो सब्ज़ी सारी काटने वाटने का काम हो गया है तो तीनों चीज़ों को पहले मैं धो लूँगी, आलू को, गाजर को। गाजर को पहले किसी छोटे बर्तन में काट कर रात को रख लेती हूँ ना तो उससे क्या होता है कि फ्रिज में इतनी जगह ना भी हो तो वो सेट हो जाता है। बाद में जब धोनी होती है तो किसी बड़े बर्तन में डालकर सब्ज़ी को धो लेती हूँ और बस तीनों चीज़ों को मैंने धो लिया है। और सिंपल सी सब्ज़ी बनाती हूँ आलू गाजर मटर की। मॉर्निंग में जैसे सिंपल सिंपल सब्ज़ियाँ ही बनाती हूँ मैं, ज़्यादा कोई मसाले वाली या कोई ज़्यादा मेहनत वाली जो कह लो सब्ज़ियाँ वो नहीं बनती हैं, ना इतना टाइम होता है। तो बस एक छोटा सा प्याज और थोड़ी सी अदरक ही डालनी होती है इसके मसाले के लिए जो मैं काटती हूँ। तो बारीक बारीक इन दोनों चीज़ों को काट कर उसी का तड़का लगाना होता है गाजर में। तो एक साइड पर मैंने कढ़ाई रखी और दूसरी साइड पर दूध भी बॉयल करना रख दिया है। तो कढ़ाई में मैं तेल डालने लगी तो देखा मैंने बोतल में तेल ही ख़त्म हो रखा था, तो मैंने फिर पहले तेल डाला बोतल में। बोतल में तेल डालती ना कढ़ाई उतनी देर में थोड़ी गर्म हो गई थी तो मैंने उसमें तेल डाल दिया। और जो तेल ना मैंने हल्का सा ही गर्म किया है, ज़्यादा गर्म करने की ज़रूरत नहीं होती। तो उसमें गर्म करके मैंने बारीक कटा हुआ जो प्याज मतलब जो काट रखा था और अदरक थे ना उनको काट लिया और हल्का हल्का सा सोटे कर लिया है। हल्का सा ही भूनती हूँ क्योंकि जो हल्का सा भूनने के बाद ना उसमें मटर डाल के भून लेती हूँ, तीनों चीज़ें ही अच्छे से भून जाती है, जिससे मटर जो होते हैं ना अच्छे से पक जाते हैं। एक दो मिनट के लिए मटर को ना प्याज और अदरक के साथ ही यहाँ पर मैंने भून लिया है। और जब हल्का सा भून जाता है ना ये मटर मतलब भून जाते हैं तो इसके साथ ही मैं नमक, मिर्च और हल्दी जो होती है ना बस वो डालती हूँ। ज़्यादा स्पाइसेस तो आपको मैंने पहले ही बताया, सुबह सुबह के जो खाना होता है ना यानी सब्जियाँ होती हैं सिंपल ही बनाती हूँ, कोई ज़्यादा मेहनत वाला या ज़्यादा स्पाइसेस वाला कम ही बनाती हूँ। तो बस अब मैंने इसमें नमक, मिर्च, हल्दी डाला है और एक मिनट मैंने मटर को भून लिया था। उसके बाद इसमें आलू ऐड कर दिए हैं और इसको मिक्स किया है। और इसके मिक्स करते ही ना इसमें मैंने डाल देनी है गाजर।
वैसे आप गाजर की सब्ज़ी कैसी बनाते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा। आप तरी वाली बनाते हैं, इस तरह से ही बनाते हैं सिंपल सूखी सब्ज़ी। मेरी जो मम्मी होते थे ना वो तरी वाली बनाते थे, मुझे वैसे वो भी अच्छी लगती, लेकिन मुझे याद ही नहीं रहता कि कभी वो भी ट्राई करूँ बनाऊँ। तो मुझे वैसे वो भी अच्छी लगती थी आलू गाजर मटर की जो तरी वाली सब्ज़ी होती थी ना। तो सब्ज़ी मैंने रख ली है, दूध अभी बॉयल हो ही रहा है, तो इतना जो थोड़े बहुत बर्तन है ना सुबह के, ये जो सब्ज़ी वगैरह रखा है या चाय वगैरह पीते हैं, तो बस एक बार सोचा साथ साथ में वो भी कर लूँ। और ना टैंकी का पानी भी थोड़ा सा <laughs> गर्म था, तो क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंडा पानी होता है ना उसमें आजकल हाथ डालना थोड़ा सा मुश्किल ही हो रहा है। तो ये साथ साथ में, और वैसे भी मैं जो बर्तन होते हैं ना साथ साथ कर लेती हूँ, बहुत ज़्यादा ढेर लगाने से ना खुद ही करने होते हैं तो इतना ज़्यादा ढेर देख के ही ठंड में तो और ज़्यादा घबराहट होने लग जाती है। तो बस फटाफट से मैंने इनको भी हाथ मार लिया है बर्तनों को। और इतना गाजर मटर की सब्ज़ी एक बार देखी तो बस पकने ही वाली है और बर्तन भी हो गया। बस वैसे मेरा जो काम मेन रह गया है वो सिर्फ रोटी वगैरह वगैरह बनाना रह गया है, या नाश्ता जैसे करवाना होता है ना, बस वो रह गया। सब्ज़ी बन गई है, दूध वगैरह बॉयल हो चुका है, तो तैयारी तो हो ही चुकी है नाश्ते की। बस अब जो सब्ज़ी को एक बार देख लेती हूँ तैयार हुई है या नहीं हुई है, उसके बाद रोटी बनाऊंगी। और यहाँ पर ना कढ़ाई में तेल पड़ा हुआ था, रात को ना मैंने चिली बेबी कॉर्न बनाए थे, उसके लिए बेबी कॉर्न फ्राई किया था, तो तेल को मैंने खाली कर लूँ कढ़ाई को भी। और यहाँ पर दे, देख लिया कि सब्ज़ी जो है ना वो बिल्कुल तैयार हो गई है, पक चुके है। बस लास्ट में इसमें बारीक काट के ना हरा धनिया डाल दिया है और उसके साथ इसमें डालती हूँ एंड में, कोई भी सब्ज़ी होती है उसमें गरम मसाला डालते हैं, जो कि हर सब्ज़ी की ज़्यादातर जान होता है, उससे जो फ्लेवर होता है बहुत ज़्यादा इन्हेंस होता है, बढ़ जाता है किसी भी सब्ज़ी का। बस ये दोनों चीज़ें डाली हैं, मिक्स करी है और जो सब्ज़ी है ये पककर तैयार है। अब बस सबके लिए नाश्ता बनाना है। तो जब सब अपने अपने काम पर जा चुके, मतलब जानशी को छोड़कर उसे लेट जाना है, तो मैं बाहर निकली ना तो इतनी ज़्यादा ठंडी हवा चल रही है बाहर। और आज मंडे है, कपड़े भी धोने हैं। मौसम बिल्कुल ख़राब सा लग रहा है, धूप का तो नामो निशान नज़र ही नहीं आ रहा।
दस बज गए हैं लेकिन धूप का नामो निशान नहीं है, बहुत ज़्यादा ठंड है आज। आ, मतलब धूप तो नहीं है, बादल से है और इतनी ठंडी ठंडी वाली हवा चल रही है। और मैं कपड़े धोने लगी, मम्मी तो कह रही है अंदर मशीन लगा ले, लेकिन ना मुझे अंदर धोना ना डिफ़िकल्ट लगता है, बाथरूम वगैरह में ना मुझे मुश्किल लगता है, तो मैं यहीं पे धो रही हूँ। हाँ थोड़ा सा पानी गर्म करके डाल लिया क्योंकि पानी में हाथ <laughs> डाल के कप कपी चिढ़ रही है, बहुत ज़्यादा चिल्ड पानी है। तो बस मशीन स्टार्ट करती हूँ, फिर जानशी को दूंगी नाश्ता क्योंकि उसने बारह बजे कॉलेज जाना है और उसका एग्ज़ाम है, तो पढ़ रही है अभी तो फ़िलहाल। बस मशीन फटाफट से स्टार्ट करके जाऊंगी उसको नाश्ता देने के लिए।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया है ना, काफ़ी ज़्यादा ठंड थी तो मैंने मशीन में थोड़ा सा ना गर्म पानी डाल लिया है। गर्म पानी डालने से एक तो हाथों की भी थोड़ी सी रक्षा हो जाती है, ठंडे पानी में हाथ डाल कर और ज़्यादा कप कभी चढ़ने लग जाती है, थोड़ा सा गर्म पानी डाल लिया है। और सबसे पहले ना मैं मशीन में जो वाइट कपड़े या लाइट कपड़े होते हैं ना, लाइट कलर के कपड़े होते हैं ना, उन्हीं को धोती हूँ। तो बस पहले स्टार्ट करने से पहले मैंने मैं कपड़े डाल दी, डाल रही हूँ और सर्फ मैं डाल चुकी जितना मुझे डालना है और मशीन स्टार्ट करके फिर मैं अंदर जाऊँगी और जानशी के लिए लंच तैयार करूँगी। तो उसको भी लंच मैंने एक ब्रेकफास्ट प्लस लंच उसका एक साथ ही होता है क्योंकि साढ़े ग्यारह से ऊपर टाइम हो गया, वो, वो जो एक ही बार करके जाएगी, फिर शाम को सात बजे उसका वापस आना होता है। तो अभी जो खा के जाएगी खा के जाएगी फिर वहाँ और लेके तो क्योंकि नहीं जाती, एग्ज़ाम है, तो उसको भी मैंने लंच ब्रेकफास्ट जो था करवा दिया है। और बर्तन है ना, आजकल बर्तन जो होते हैं ना थोड़े थोड़े चिकने अगर हो ना तो ठंडे पानी से बिल्कुल साफ़ ही नहीं होते, इसलिए मैंने बर्तनों के लिए वैसे थोड़ा सा गर्म कर लिया है पानी। तो अब मैंने बाकी के सारे काम कर लिए, तो उसके बाद साग की बारी आई, क्योंकि मोस्टली आपको पता होगा मंडे को मैं साग बनाती हूँ। तो जैसे ही मैंने साग सोचा रखती हूँ तो देखा कि बाल्टी ही खाली रखी थी, मेरे को याद ही नहीं रहा था कि पिछली बार जब मैंने साग धोया था तो मैंने बाल्टी भरी नहीं। वैसे मैं बाल्टी को भर के रखती हूँ जब भी ज़रूरत होती है ना, कई बार ऐसा होता है कि सारा दिन पानी नहीं आता तो इस बाल्टी में से यूज़ करती हूँ, लेकिन thank God आज पानी आ रहा था और मेरा काम ईजी हो गया साग रखने का।
हाँ, घर के जो मॉर्निंग रूटीन के काम होते हैं वो फाइनली हो गए हैं। रात के लिए भी मैंने साग के लिए जो प्रिपरेशन यानी कि रखने वखने का काम था वो भी कर चुकी हूँ। जानशी कॉलेज जा चुकी है और एक बज गया है। अभी लंच तो रुक कर ही करना है और बाकी सारे काम मेरे फिनिश हो गए हैं। अब मैं अपने जो वीडियो है ना उसकी एडिटिंग करूँगी और थोड़ी देर कंबल में बैठूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड अब लगने लग गई है, हाथ भी एकदम ना चिल्ड हो गए हैं। तो अब मैं वीडियो को यहीं पे ख़त्म करती हूँ, वीडियो को एडिट करती हूँ, फिर उसके बाद क्योंकि लंच बनाना है और टाइम से वीडियो तभी जा पाएगी अगर टाइम से मैं इसको बनाऊँगी तो वीडियो मतलब एडिट करूँगी। तो तो वीडियो को यहीं पर ख़त्म करती हूँ। अगर मेरा व्लॉग आपको पसंद आता है तो वीडियो को थम्स अप दे दीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आपको मेरे vlogs कैसे लग रहे हैं। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट व्लॉग में, till then take care, bye bye.